तो आप सभी ने कभी ने कभी ब्लड में कलिस्ट्रॉल हाई होने के बारे में तो सुना ही होगा पर क्या आपने कभी यहां पे ब्लड कलिस्ट्रॉल इकठा हुआ देखा है यह बहुत common condition है जिसमें blood के कलिस्टरॉल है वो eyelid के area में आ जाते हैं और इसे हम zenthalizma कहते हैं zenthalizma के treatment options बहुत सारे हैं but सबसे effective तरीका surgery है और वह आपको सबसे ज़्यादा अच्छे results देता है long term में अगर इस बारे में आप और जानना चाहते हैं मुझे comment box में लेकर बताएं